हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रियंका अपने चैनल Recipe Recipe में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही refreshing mango juice की रेसिपी लाई हूँ, जो कि टेस्ट में बिल्कुल मैंगो फ्रूटी और माजा जैसा लगता है। जूस में मैंने फूड कलर या फिर प्रिजर्वेटिव का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया है। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने पके आम, कच्चे आम, चीनी और पानी का प्रॉपर मेज़रमेंट बताया है। इस मेज़रमेंट से आप एक लीटर, दो लीटर, तीन लीटर जितने चाहे उतनी मात्रा में mango juice बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी की शुरुआत करते हैं। mango juice बनाने के लिए मैंने तीन पके आम लिए हैं। आम पूरी तरह से पका हुआ और मीठा होना चाहिए। ऐसे aam ka juice बहुत टेस्टी बनता है, साथ ही इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है, यानी कि जूस में फूड कलर मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। कच्चे आम है दो, आम छोटे छोटे हैं इसलिए मैंने दो आम लिए हैं। कच्चे आम से mango juice में हल्की सी खटास आएगी, जिससे कि जूस बहुत टेस्टी लगेगा। अभी मैं पके आम और कच्चे आम दोनों को काटकर कप से इनका मेजरमेंट बताऊंगी, ताकि आपको रेसिपी बनाने में किसी तरह का कन्फ्यूज़न नहीं हो। चीनी एक कप है जो कि 200 ग्राम है। अगर आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो चीनी की मात्रा थोड़ी सी और बढ़ा सकते हैं। साथ में हमें पानी भी चाहिए। रेसिपी में एक से सवा लीटर पानी लग जाएगा। आम को हम चाकू या फिर पिलर की मदद से छील लेंगे। मैंने सारे आम छील लिए हैं। अब मैं इसे इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेज में काट लेती हूँ ताकि कप से इसका मेज़रमेंट परफेक्टली पता चल सके। काटने के बाद पके हुए आम का पल्प कप से दो कप है। सेम तरीके से मैं कच्चे आम को छीलकर छोटे-छोटे पीसेज में काट लेती हूँ। फ्रेंड्स, जो आम पकने के बाद बहुत ज़्यादा मीठा हो जाता है, वैसे आम से मैंगो फ्रूटी या माजा जैसा mango juice बनाने के लिए रेसिपी में कच्चे आम का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा। लेकिन अगर पका हुआ आम पूरी तरह से पका नहीं हो, यानी कि थोड़ा बहुत खट्टा भी हो, तब रेसिपी में कच्चे आम के इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। कच्चा आम कप से थ्री फोर्थ कप है, यानी कि अगर हम पके आम का पल्प दो कप ले रहे हैं तब हमें कच्चे आम का पल्प थ्री फोर्थ कप लेना है। अब हम कटे हुए पके आम और कच्चे आम को कुकर में डालकर पकाएंगे। इसी समय हम इसमें चीनी भी डाल देंगे। इस समय चीनी डालने से जूस का कलर बहुत अच्छा आएगा। इन सबको पकाने के लिए हम एक कप पानी का इस्तेमाल करेंगे। फ्रेंड्स, मेज़रमेंट के लिए मैंने जिस कप का इस्तेमाल किया है उसमें एक कप 200 सौ एम एल का कप है। आप चाहें तो कप की जगह किसी भी साइज़ के कप, कटोरी या ग्लास का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बस इस बात का ध्यान रखना है कि जिस कप, कटोरी या ग्लास से हम दो बार पके मैंगो का पल्प लेंगे उसी से हमें कच्चे आम का पल्प और चीनी लेना है। पानी का मेज़रमेंट भी हमें उसी से करना है। कुकर की लिड लगाकर हम सारी सामग्रियों को दो सीटी लगने तक पकाएंगे। गैस की फ्लेम इस समय हाई रहेगी।
कुकर में दो सीटी आ चुकी है, अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। कुकर के प्रेशर को अपने आप रिलीज़ होने देना है। प्रेशर रिलीज़ होने के बाद जब मैंगो पल्प पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा, तब हम पल्प को मिक्सी में पीसेंगे। मैंगो पल्प पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। पल्प और इसके पानी को हम एक साथ मिक्सी में पीस लेंगे। अगर इनकी मात्रा ज़्यादा हो तब इसे दो से तीन बार में मिक्सी में पीसना है, नहीं तो ये ओवरफ्लो करेगा। आम पूरी तरह से पका होने की वजह से और मैंगो पल्प को चीनी के साथ पकाने की वजह से मैंगो प्यूरी का कलर बहुत ही अच्छा आया है। प्यूरी को हम छन्नी से छान लेंगे ताकि इससे रेशे अलग हो जाएँ। ये देखिए फ्रेंड्स, प्यूरी को छानने के बाद कितने रेशे निकले हैं। इन रेशों की वजह से mango juice का टेस्ट अच्छा नहीं आता, इसलिए इन्हें निकालना ज़रूरी है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी मिलाएंगे और इसकी कंसिस्टेंसी चेक करते रहेंगे ताकि mango juice ज़्यादा पतला ना बने। मैंने अभी इसमें टोटल एक लीटर पानी डाल दिया है। अगर आप किसी दूसरे कप, कटोरी या गिलास से मेज़रमेंट ले रहे हैं, तब इस समय आपको उस पानी की मात्रा उसी कप, कटोरी या गिलास से साढ़े चार कप लेनी है। फ्रेंड्स, आप अपने हिसाब से पानी की मात्रा घटा भी सकते हैं, यानी कि हमें mango juice जितना गाढ़ा चाहिए उतना ही हमें पानी मिलाना है। पल्प पकाते समय मैंने एक कप पानी का इस्तेमाल किया था और अभी मैंने प्यूरी में एक लीटर पानी डाला है, जिससे कि टोटल डेढ़ लीटर mango juice बना है। जूस का कलर तो अच्छा आया ही है, साथ ही इसकी कंसिस्टेंसी भी बहुत सही है। अब इसमें और ज़्यादा पानी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम mango juice को दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में ठंडा करेंगे, इसके बाद सर्व करेंगे। ठंडा जूस का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। अगर जूस तुरंत सर्व करना हो तब जूस बनाने में चिल्ड पानी का इस्तेमाल करिए। फ्रेंड्स, इस जूस से हम popsicle भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आपको popsicle में ज़्यादा मिठास चाहिए तब ये करना है कि popsicle मोल्ड में जितना जूस आएगा उसमें 100 एम एल जूस के हिसाब से टू टीस्पून चीनी की मात्रा बढ़ाते जाना है। मैं जूस को दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में और popsicle मोल्ड को ओवरनाइट के लिए फ्रीज़र में रख देती हूँ। जूस में मैंने किसी तरह के प्रिजर्वेटिव का इस्तेमाल नहीं किया है, इसलिए इसे फ्रिज में स्टोर करके रखना है। बाहर में ये ख़राब हो जाएगा। फ्रिज में स्टोर करके हम इसे दस से बारह दिनों तक रख सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, मैंगो फ्रूटी और माजा जैसा mango juice घर में बनकर तैयार है। इस रेसिपी को आप सब भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। मैंने परफेक्ट मेजरमेंट के साथ ये रेसिपी बताई है, इसलिए mango juice एकदम फ्रूटी और माजा जैसा बनेगा। अब मैं popsicle डिमोल्ड करके दिखाती हूँ। मोल्ड को कुछ सेकंड के लिए पानी में डिप करके रखेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी आसानी से popsicle डिमोल्ड हो गया। फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी आज की ये रेसिपी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। साथ ही अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।